Hello my dear students, welcome to Dream Classes. आज टाइम एंड वर्क, समय तथा कार्य के ऊपर बहुत ही स्पेशल वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं। एमडीएच, आपने नाम सुना होगा एमडीएच फार्मूला। बहुत सारे प्रश्न एमडीएच फार्मूला से पूछे जाते हैं और बहुत नाम सुना होगा आपने एमडीएच फार्मूला। इसके ऊपर जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, पहले तो हम बेसिक वाले प्रश्नों को लाएंगे, फिर थोड़ा सा लेवल बढ़ाएंगे। एमडीएच फार्मूला होता क्या है और इसके ऊपर जब प्रश्न आएंगे तो किस तरह के प्रश्न आएंगे और हम इनका सॉल्यूशन कैसे करेंगे। आइए शुरू करते हैं एमडीएच फार्मूला। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर और बहुत ही बेहतरीन सवाल कह रहा है कि छह बिल्ली छह दिनों में छह चूहा खाती है, तो दो बिल्ली तीन दिनों में कितने चूहे खाएगी। बड़ा अजीबो गरीब है, इसी को कहते हैं, इसी ये जो है वो एमडीएच से रिलेटेड। देखिए ये जो ट्रिक है ये कैसा ट्रिक है, हम आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिश करेंगे। ट्रिक कुछ इस तरह से रहेगा, M one D one H one बटे डब्ल्यू वन बराबर M two D two H two बटे डब्ल्यू टू। और ये जो ट्रिक है ये बहुत नाम इसका चलता है, इसी को कहते हैं सर एमडीएच फार्मूला या एमडीएच ट्रिक कह सकते हैं। इसके ऊपर बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में, कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया। एम यानी मैन यानी आदमी, डे यानी दिन, और एच यानी आवर यानी घंटा, आवर इसको बोल सकते हैं, और डब्ल्यू यानी वर्क यानी कार्य। याद रखिएगा कि जब एमडीएच के ऊपर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, ये बहुत ही स्पेशल क्लास हम आपके लिए लेकर आए हैं। क्वेश्चन नंबर 26 से हम शुरुआत करेंगे, लेकिन ये स्पेशल है आपके लिए, मैंने स्पेशल वीडियो बनाया एमडीएच के ऊपर, ठीक है। तो एमडीएच के ऊपर करना क्या है, देखिए ये जो हमने आपको लिखा है ना, आपको सिर्फ एक चीज ढूंढना है, जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया था कि बाबू वो एक चीज क्या है, काम, क्योंकि काम नीचे रहेगा। ये काम जो है डब्ल्यू यानी ये जो वर्क है ये नीचे रहेगा, बाकी इसके अलावा कुछ भी हो सबको ऊपर रखना है, काम को नीचे बाकी सबको ऊपर। कौन सा फॉर्मूला, एमडीएच फॉर्मूला। तो यहां पर देखिए छह बिल्ली छह दिन में छह चूहे को खा रही है। काम क्या हो रहा है सर, काम हो रहा है चूहा खाना, ये भी एक काम है, ठीक है, वर्क है। तो कह रहे हैं दो बिल्ली तीन दिन में कितने चूहे। हम एमडीएच फॉर्मूला से ऐसे लिखेंगे कि सर छह बिल्ली छह दिनों में छह चूहे खाती है, काम हो रहा है चूहे, छह चूहों को खाना, तो हमने काम को नीचे रखा। अब आपसे पूछ रहा है कि दो बिल्ली तीन दिन में कितने चूहे खाएगी, क्योंकि चूहे के बारे में पूछ रहे हैं, एक्स की वैल्यू छह से छह कट गया, दो तीन छह, तीन से तीन कट गया, कटने का मतलब है कुछ नहीं तो एक चूहा, घटना यानी जीरो, कटना यानी एक, यानी कितने चूहे को खाएगी भाई, एक चूहा को। और it called MDH formula, it called M D H formula. I think ये आपको बहुत बेहतरीन ढंग से समझ में आ रहा होगा। ये कौन सा फॉर्मूला है my dear student? MDH formula है। सीख पा रहे हैं, सिर्फ सीख ही नहीं पा रहे होंगे, ऐसे प्रश्न जब आपके एग्जाम में आएंगे तो हमें इतना यकीन है कि आप धड़ल्ले से उनका उत्तर दे पाएंगे। चलिए इसी तरह से दो चार प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर रखते हैं, कोशिश करिए इसको बनाने का और एकदम ट्रिकली सॉल्यूशन करने का। सवाल देखिएगा, दिख रहा है? हाँ, सवाल है छह बर्नरों को, बर्नर जो चूल्हे के ऊपर होता है ना, जो जलने वाला, छह बर्नरों को छह घंटे प्रतिदिन जलाने पर आठ दिन में गैस का व्यय साढ़े चार सौ रुपये। यहां पर काम क्या हो रहा है सर? यहां पर काम ये हो रहा है कि साढ़े चार सौ का खर्चा हो रहा है, काम हो रहा है पैसा खर्च करना, ठीक है। बर्नरों को जलाकर जो पैसा खर्च हो रहा है वो वर्क है हमारा, तो जो काम हो रहा है वो नीचे हम कहेंगे सर छह बर्नर छह घंटे आठ दिन कर, देखिए यम डी एच, ठीक है, जहां डी डे यहां पर है, एच आगे है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और डब्ल्यू कौन है सर? डब्ल्यू वो है साढ़े चार सौ रुपया खर्च होना। तो छह बर्नरों को छह घंटे प्रतिदिन आठ दिन तक जलाएंगे तो साढ़े चार सौ का खर्च है। कौन सा फॉर्मूला? एमडीएच फॉर्मूला। तो अब आपसे पूछ रहा है कि साढ़े छह, सॉरी, छह सौ पच्चीस रुपये में दस दिन तक पांच घंटे, यानी दस दिन तक पांच घंटे कितने बर्नर जलाएंगे? बर्नर ऊपर था ना इस इधर, कितने बर्नर, एस एक्स बर्नर जलाएंगे ताकि हमारा खर्च हो जाए छह सौ पच्चीस रुपये। समझिए इस चीज को, पच्चीस को पच्चीस बार में काटेंगे तो हमको लगता है कि छह सौ पच्चीस आएगा, सही बात है। और यहां पर पच्चीस ढाई सौ बार में और पच्चीस छह डेढ़ सोलह बार में, सही है, सही है ना, बिल्कुल सही होना चाहिए। ये सोलह बार में, आठ दूनी सोलह, दो तिया छः, पांच पचे पच्चीस, पांच दूनी दस, दो तिया छः, एक्स बराबर तीन तिया नौ। कितने भाई, सही है ना? कहीं कैलकुलेशन तो मिस्टेक नहीं हुआ? एक बार हम फिर से चेक कर लेते हैं, आप बिल्कुल परेशान मत होइए, हमारे हिसाब से तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होगा। ये सोलह बार में कटेगा या अठारह बार में? पच्चीस बार में, हाँ ये अठारह बार में कटेगा। चलिए कोई बात नहीं, हम एक बार फिर से कर देते हैं, परेशान मत होइए बिल्कुल। ये एमडीएच फॉर्मूला है, हम बेहतरीन ढंग से कर देंगे। छह बर्नरों को छह घंटे आठ दिन जलाने पर साढ़े चार सौ का खर्चा, तो कह रहा है कि दस दिन तक पांच घंटे कितने बर्नर जलाए तो छह सौ पच्चीस का घंटा, कोई बात नहीं, पच-, एक सौ पच्चीस बार में, एक सौ पच्चीस पच्चीस छह सौ पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पाँच दूनी दस, ठीक है, पाँच पचे पच्चीस, नौ पचे पैंतालीस, नब्बे बार में, हाँ ये अठारह बार में कट रहा था, हमने मिस्टेक किया, छः तिया अठारह, तीन दूनी छः, दो से दो कैंसिल, एक्स बराबर कितने बर्नर, आठ बर्नर। कोई बात नहीं, गलती से इसको हम कह सकते हैं सर ये आपका हुआ गलती से मिस्टेक, परेशान मत होइए, बहुत ही बेहतरीन सवाल है और बहुत इंटरेस्ट आने वाला है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर बना के देखिए जरा, थोड़ा सा टाइम हम दे रहे हैं आपको। बहुत बेहतरीन सवाल, पी आदमी, पी आदमी, पी, बहुत बेहतरीन सवाल, बहुत बेहतरीन सवाल। कह रहा है कि पी आदमी पी दिनों में प्रतिदिन पी घंटे काम करके पी इकाई संपन्न करते हैं। तो काम क्या हो रहा है सर? पी इकाई संपन्न होना मतलब सबसे पहले काम ढूंढना है। पी आदमी पी दिनों में प्रतिदिन पी घंटा करते हुए पी इकाई संपन्न करती है। काम हुआ पी यूनिट, जो वर्क हुआ वो पी यूनिट है। तो कह रहा है कि यन आदमी यन दिनों में यन घंटा करते हुए कितने इकाई को संपन्न करेगा, कितने के जगह पर एक्स, हमें इस एक्स की वैल्यू चाहिए क्योंकि यहां पर पी इकाई संपन्न हुआ, यहां पूछ रहे कितने इकाई संपन्न होगा, तो एक्स। देखो भाई यहां हो जाएगा पी स्क्वायर बराबर, क्योंकि कट तो सकता नहीं, एन क्यू बाई एक्स, तो ये इधर लाएंगे तो एक्स बराबर पी स्क्वायर बटे एन क्यू, क्योंकि हमको एक्स का मान चाहिए और यहां पर कुछ है नहीं कि मान पुट कर सकते हैं, तो पी स्क्वायर बटे एन क्यू, सही है ना जी, या एन क्यू बटे पी, नहीं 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 नहीं, हम्म कोई बात नहीं। यहां देखिए ये वन बाई एक्स है ना, ये वन बाई एक्स है, तो वन बाई एक्स बराबर, क्योंकि ये नीचे एक्स है ना, ये ये इधर आ जाएगा तो नीचे आ जाएगा, तो एक्स बराबर, देखिए इसको आप ऐसे समझिएगा, समझिए यहां तक क्लियर है, समझिए। तो ये आप तिरछा तिरछी गुना करिएगा, या फिर इसको आप इधर, इसको आप उधर लेकर जाइएगा तो एक्स ऊपर जाएगा तो ये नीचे आ जाएगा, यानी एन क्यू बटे पी का स्क्वायर, ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, ठीक है, यानी एन क्यू बटे पी का स्क्वायर। हाँ ये आपका डी नंबर ऑप्शन है। तो ये बड़ा बेहतरीन सेशन है, बहुत ही बेहतरीन प्रश्नों को हम आपके सामने लेकर आए हैं, बहुत मजा आ रहा होगा। समझ पा रहे हैं या नहीं समझ पा रहे हैं? बहुत ही सिंपल है। यहाँ ये एक्स तिरछा तिरछी या फिर एक्स को उधर करिए तो ऊपर चल जाएगा, ये पी स्क्वायर नीचे आ जाएगा, यानी एन क्यू बटे पी का स्क्वायर। अगला, सात व्यक्ति सात दिन प्रतिदिन, सात व्यक्ति सात दिन तक प्रतिदिन सात घंटे काम करते हुए सात यूनिट वर्क करते हैं, तो पांच व्यक्ति पांच दिनों तक पांच घंटे प्रतिदिन करते हुए कितने यूनिट को कर पाएंगे? कोई बात नहीं, कर लेते हैं। इसको उधर कर दीजिए तो एक्स बराबर पाँच पचे पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस और ये नीचे आ जाएगा सात सत्ते उनचास। सेम टू सेम पिछला वाला क्वेश्चन था, एक सौ पच्चीस बटे उनचास यूनिट।
सही है, सही है ना। सात व्यक्ति सात दिन तक प्रतिदिन सात घंटा काम करते हुए सात यूनिट काम करते हैं। पांच व्यक्ति पांच दिनों तक प्रतिदिन पांच घंटा करते हुए कार्य के कितने यूनिट को कम कर पाएंगे? वो उधर चला जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, कोई बात नहीं, ये आपका ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, खैर कोई बात नहीं। ये x की वैल्यू बिल्कुल सही है क्योंकि ये x ऊपर आ जाएगा और ये सात सत्ते उनचास नीचे आ जाएगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर है भाई। ऑप्शन भले आपका ऑप्शन टाइपिंग गलत है पर कोई बात नहीं, हमने जो आपको बताया वो हंड्रेड परसेंट श्योर है। यहाँ तक क्लियर है, समझ पा रहे? ऑप्शन को टेंशन मत लीजिए, हो सकता है बच्चे ने टाइपिंग गलत कर दिया हुआ है, लेकिन हम जो आपको बताया, जैसे देखिए यहाँ पे हमारा एक छोटा सा मिस्टेक हुआ तो हमने मिस्टेक को माना कि ना ये ऊपर जाना चाहिए नीचे आना चाहिए, तो यही रूल तो यहाँ पर भी है ना भाई कि जस्ट अ सेकेंड, कि ये ऊपर जाएगा सर जी और ये नीचे आ जाएगा, तो पाँच का पच्चीस, पाँच गुने पाँच एक सौ पच्चीस और बटे सात का स्क्वायर यानी सात गुने सात उनचास, ये नीचे आ जाएगा। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ऑप्शन के लिए बिल्कुल परेशान मत हो, हम हैं तो हम आपको एक बेहतर ही सॉल्यूशन देंगे। बहत्तर व्यक्ति दो सौ आठ मीटर लम, मीटर लंबी एक दीवार को इक्कीस दिनों में बना सकते हैं। तो काम क्या हो रहा है सर? काम हो रहा है दो सौ अस्सी मीटर लंबी दीवार बन रही है, यानी बहत्तर व्यक्ति इक्कीस दिन में दो सौ अस्सी मीटर लंबी दीवार बना रहे हैं। काम हो रहा है सर दो सौ अस्सी मीटर लंबी दीवार बनना। तो इसी प्रकार की सौ मीटर लंबी दीवार बनाने के लिए कितने व्यक्ति, अठारह दिन में कितने व्यक्ति लगेंगे तो सौ मीटर की लंबी दीवार बनेगी। एम डी एच फॉर्मूला बहुत बेहतर समझ में आ रहा होगा। बहत्तर व्यक्ति दो सौ अस्सी मीटर लंबी एक दीवार को इक्कीस दिन में, यानी बहत्तर व्यक्ति इक्कीस दिन में दो सौ अस्सी मीटर लंबी दीवार। तो इसी प्रकार की सौ मीटर लंबी दीवार बनाने के लिए कितने व्यक्ति अठारह दिन में, अठारह दिन में कितने व्यक्ति की सौ मीटर लंबी दीवार, अठारह चक बहत्तर। बहुत ही सिंपल समझिएगा, एक जीरो से एक जीरो नीचे नीचे काट सकते हैं हम लोग, सच्चा का अट्ठाईस, सत्ती इक्कीस काट सकते हैं, चार से चार कैंसिल, ये x बराबर ये भाग में इधर जाएगा गुना में दस तिया तीस। कितने कितने व्यक्ति सर जी, कितने व्यक्ति, तीस व्यक्ति को हम काम पे लगा सकते हैं। समझ में आ रहा है एकदम। गणित माने तो मक्खन, गणित माने तो मक्खन। बारह आदमी नौ घंटे प्रतिदिन काम करके किसी काम को तीस दिन में पूरा कर सकते हैं। तो बारह आदमी नौ घंटे प्रतिदिन करते हुए तीस दिन में किसी काम को, मतलब कितना, कोई भी काम एक होता है, मैंने आपको शुरू में ही बताया था। तो कह रहे इससे दुगने कार्य को, दुगने सॉरी इसके दस गुने कार्य को पांच घंटे प्रतिदिन करते हुए चौबीस दिन में पूरा करने के लिए कितने आदमी दस गुने काम को, अगर यहां पर x रखते हैं तो यहां टेन एक्स हो जाता है। कह रहा इसके दस गुने कार्य को, हालांकि दुगना होना चाहिए पर चलिए दस गुना है तो दस गुने पर बनाइए, इससे दस गुने कार्य को पांच घंटे प्रतिदिन करते हुए चौबीस दिनों में कितने आदमी इसके दस गुने काम को, अगर ये एक्स होता तो ये टेन एक्स, हमने काम को एक माना तो ये दस गुना तो दस मान लीजिए, काम यहाँ एक था यहाँ दस गुना है तो दस लीजिए। यही है एम डी एच फॉर्मूला, बहुत ही सिंपल। बारह दूनी चौबीस, पाँच छक तीस, दो तिया छः और x बराबर नौ तिया सत्ताईस गुने, ये भाग में इधर गुना सत्ताईस दहे के दो सौ सत्तर व्यक्ति की आवश्यकता पड़ेगी। है ऑप्शन में, बिल्कुल बिल्कुल सही है जी, दो सौ सत्तर आदमी या दो सौ सत्तर मैन, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। ये दस गुना ही कार्य था, मुझे लगा दुगना होगा। टाइपिंग कभी कभी बच्चे मिस्टेक कर देते हैं, पर कोई बात नहीं, हम हैं आपके साथ और हम आपको बेहतर ही समझाएंगे। यहाँ तक सीख पा रहे हैं आप लोग? चलिए, एक टंकक, टंकक जो टाइपिंग करने वाला नहीं होता, टाइपिस्ट जिसको बोलते हैं, एक टंकक को एक पन्ना टाइप करने में चार मिनट लगता है, ठीक है भाई, एक पेज में चार मिनट। दोपहर एक बजे से दो बजे के बीच दस सौ अस्सी पृष्ठ टाइप करने के लिए कितने टंकों की समय, समय सीमा आपको क्या दिया हुआ है? समय दिया हुआ है एक बजे से दो बजे तक, यानी एक घंटा, एक घंटा यानी समय सीमा आपको दिया हुआ है साठ मिनट। अब समझिएगा कि आपको काम कितने देर में कर देना है सर, साठ मिनट में कंप्लीट कर देना है। कह रहा है एक टंकक, एक टंकक कहिए या एक व्यक्ति, एक व्यक्ति को एक पेज टाइप करने में चार मिनट लगता है। आप बताइए कि एक व्यक्ति जो है वो साठ मिनट में कितना पेज टाइप करेगा? सर आप ही तो कह रहे हैं कि एक पेज में चार मिनट, तो साठ पेज में, सॉरी साठ मिनट में पंद्रह पेज टाइप कर सकता है। सिंपल समझिएगा, बहुत ही सिंपल मेथड है। कह रहे हैं कि सर आपको दोपहर में एक बजे से दो बजे तक टाइप करवाना है, तो एक ही घंटा ना, एक घंटा यानी साठ मिनट। और हम ही कह रहे हैं कि एक व्यक्ति जो है वो एक पेज मतलब एक टंकक मतलब एक टाइपिंग करने वाला एक पेज टाइप करने में चार मिनट लेता है। अब हमारे पास साठ मिनट का समय है, तो एक लड़का पंद्रह पेज टाइप करेगा ना जी, पंद्रह चक साठ, क्योंकि हम यहाँ पर क्लियर कर चुके हैं कि एक पन्ना टाइप करने में चार मिनट, तो साठ मिनट में एक आदमी कितना पेज? सर साठ मिनट में पंद्रह पेज। और आप कह रहे हैं कि नहीं हमको दस सौ अस्सी पेज टाइप करवाना है, तो कहेगा ना ठीक है दस सौ अस्सी पेज टाइप करवाना है, आदमी बढ़ाइए, तो हमको पता है कि हमको दस सौ अस्सी पेज टाइप करवाना है, ठीक है, और एक आदमी पंद्रह पेज टाइप कर सकता है, तो व्यक्ति की संख्या निकल सकता है, ठीक है। कुल व्यक्ति या कुल टंकक की संख्या कि भाई कितने व्यक्ति को हम लगाएंगे, पंद्रह छक नब्बे, सॉरी पंद्रह सत्ते एक सौ पचहत्तर से और तीन जीरो पंद्रह दूनी तीस, बहत्तर व्यक्ति को आप टाइप करवाइए, बहत्तर व्यक्ति से, ठीक है, एक घंटा के अंदर दस सौ अस्सी, क्योंकि बहत्तर ये व्यक्ति है, सॉरी बहत्तर व्यक्ति लगाइए, बहत्तर गुने पंद्रह करिए, आपको दस सौ अस्सी आ जाएगा, क्योंकि एक व्यक्ति पंद्रह ही पेज टाइप कर सकता है एक घंटा में, तो बहत्तर गुने पंद्रह यही प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि कितने व्यक्ति को टाइपिंग में लगवाएंगे, बहत्तर व्यक्ति को हम टाइपिंग में लगाएंगे। यहां तक क्लियर है, एक बार समझ सकते हैं आप लोग, सीख पा रहे हैं। दो पुरुष एक कार्य को एक्स दिनों में कर सकते हैं, लेकिन बाई स्त्री वही कार्य को तीन दिनों में। दो पुरुष एक कार्य को एक्स दिन में कर सकते हैं, लेकिन बाई स्त्री वही कार्य को तीन दिन में कर सकती है। एक पुरुष और एक स्त्री का अनुपात। देखिए, दो पुरुष एक्स दिन में एक काम करेंगे, लेकिन बाई स्त्री तीन दिन में वही काम कर सकती है, यानी काम बराबर काम, यानी दो पुरुष एक्स दिन में एक काम, दो पुरुष एक कार्य को एक्स दिन में, यानी दो पुरुष एक्स दिन में एक कार्य, बाई स्त्री तीन दिन में वही काम, यानी टू एक्स बराबर थ्री बाई, बाई को पकड़ के इधर लाइए, एक्स बटे बाई बराबर थ्री बाई टू, यानी पुरुष और स्त्री का कार्य का जो अनुपात होगा वो तीन अनुपात दो होगा। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक पुरुष तथा एक स्त्री के कार्य का अनुपात। यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक बच्चे ने किया होगा, हम इसको इतना ही रहने देंगे, कोई बात नहीं, यहाँ छोटा सा माइनर मिस्टेक है। हम जब बता रहे हैं कि सही उत्तर आप तीन अनुपात दो मार सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इसको ऐसे लिखा होगा बच्चे ने, ठीक है, एक्स रेशियो बाई बराबर थ्री रेशियो टू, एकदम हंड्रेड परसेंट, इस पर मत जाइए, हम आपको एक बेहतर कॉन्सेप्ट दे रहे हैं, ठीक है। और ये हमारा ही तो टाइप करवाया गया, हमें ही पता नहीं होगा, नहीं तो ये बिल्कुल सही उत्तर है, बिल्कुल बना सकते हैं। छह व्यक्ति आठ घंटे प्रतिदिन काम करके प्रति सप्ताह चौरासी सौ रुपया अर्जित करते हैं, तो नौ व्यक्ति द्वारा छह घंटे प्रतिदिन कार्य करके प्रति सप्ताह अर्जित करने वाली राशि, छह व्यक्ति को आठ घंटा कार्य करवाइएगा तो चौरासी सौ रुपया सप्ताह में अर्जित कर रहा है। नौ व्यक्ति को अगर छह घंटा प्रतिदिन कार्य कराइएगा तो कितना अर्जित करेगा, निकाल के देख लेते हैं। छह से छह कैंसिल, आ, ये आठ एक कम आठ, जीरो, दस सौ पचास और दस सौ पचास गुने नौ कर दीजिए तो जीरो नौ पच्चे पैंतालीस, ठीक है, सॉरी जीरो नौ पच्चे पैंतालीस और नौ एक कम नौ, चौरानवे सौ पचास रुपये है ऑप्शन में। हाँ ये मिस्टेक है, चौरानवे सौ पचास रुपया, ये आपका सही उत्तर है, C is the right answer. समझ पा रहे हैं एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ? एक बार देख लीजिए कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं आपको लग रहा है, मतलब आपको कहीं डाउट, मिस्टेक नहीं डाउट कहना चाहिए था मुझे, सॉरी, कि आपको कोई डाउट तो नहीं लग रहा है कि सर ये कैसे होगा वो कैसे होगा। बारह पुरुष और अठारह लड़के प्रतिदिन साढ़े साठ घंटा काम करके किसी कार्य को साठ दिन में पूरा कर सकते हैं। अगर एक पुरुष दो लड़के के बराबर कार्य करता है तो बताइए कि इक्कीस पुरुष और नौ लड़के प्रतिदिन कार्य करते हुए पचास दिनों में दुगने काम को कितने। पहले हम इसको नॉर्मली सब सजाते हैं कि बारह पुरुष को एमडीएच पे ही करेंगे सॉल्व, परेशान मत होइए, एकदम बेहतर कॉन्सेप्ट देंगे हम आपको।
बारह पुरुष, तो पुरुष को यम से हमने डिनोट किया, बारह पुरुष। और का मतलब एक चीज याद रखिएगा, अगर कहीं पे और लिखा रहे, ठीक है, ए और बी, यानी और का मतलब होता है प्लस, या कहीं पे लिखा रहे, या का मतलब ऐसे होता है ऑब्लिक, या तो ए या तो बी। जैसे ए और बी रहे तो आप लिखिएगा ए प्लस बी, कहीं रहेगा ए या बी, या तो ए या तो बी। ये छोटी छोटी जानकारी आपको पहले से होनी चाहिए। बारह पुरुष और, और का मतलब प्लस, अठारह लड़के, लड़कों को बी से डिनोट करिएगा, अठारह लड़के साढ़े सात घंटा कार्य करते हुए, तो आप देखिए एमडीएच फॉर्मूला, एम वन दिन है साढ़े सात घंटा है, सात दूनी चौदह बटे सात दूनी चौदह एक पंद्रह बटे दो, कुछ नहीं, पूर्णांक तोड़े, काम करते हुए किसी काम को साठ दिन में, साठ दिन में एक काम करेंगे, गुने एक बराबर का साइन, ये मिटा दे, ये तो नॉलेज आपको हो ही गया होगा पहले से भी, ठीक है। समझिए इस चीज को, एमडीएच फॉर्मूला कि सर बारह लड़के, बारह पुरुष और अठारह लड़के, बारह एम प्लस अठारह बी, सात पूर्णांक एक बटे दो यानी पंद्रह बटे दो, दो नीचे आ जाएगा। साठ दिन में एक काम करते, ये काम हो गया एक, यहाँ आप ऐसे कर दो पंद्रह बटे दो और ये काम हो गया एक, ऐसे बहुत बढ़िया समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब कह रहे हैं कि अगर एक पुरुष दो लड़के के बराबर, खैर इसको हम थोड़े देर के लिए स्टॉप करते हैं, रहने दीजिए, हम करते हैं उसको भी सॉल्व। तो कह रहे हैं कि बताएं इक्कीस पुरुष, इक्कीस पुरुष नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए पचास दिनों में दुगने काम को, पहले काम एक था, अब दुगने काम को कितने दिनों में, ठीक है, दुगने काम को पूरा करने के लिए लड़कों की आवश्यकता। अच्छा, इक्कीस पुरुष को नौ घंटे प्रतिदिन काम करते हुए पचास दिनों में दुगने काम को पूरा करने के लिए कितने लड़कों की आवश्यकता होगी, यानी समझिए इस चीज को, मैं थोड़ा सा समझाता हूं। इक्कीस पुरुष तो है ही, साथ ही साथ कितने लड़के चाहिए, ठीक है, साथ ही साथ कितने लड़के चाहिए ताकि नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए पचास दिन में दुगने काम को करते। अब आपको एक चीज यहां पर मेंशन किया हुआ है, ये मेंशन ये किया हुआ है कि एक पुरुष जितना काम करेगा उतना काम दो लड़का करेगा। बात क्लियर है? एक पुरुष जितना काम करेगा उतना दो लड़का। अब सवाल है कि सर इधर भी पुरुष और लड़के हैं, इधर भी पुरुष के साथ पूछ रहा है कितने लड़कों को हम ऐड करें। तो अब ऐसे में एक सवाल आपके मन में आता है, सर पुरुष पे ज्यादा बढ़िया रहेगा बनाना या लड़का पे? याद रखिएगा रेशियो में जिसका मान ज्यादा हो वो ज्यादा बेटर है। तो बारह पुरुष, जैसे देखिए एक पुरुष और दो लड़का, तो यहाँ पर जितना काम एक पुरुष करे उतना काम के लिए दो लड़का, तो आप लड़का पे बनाइए। अगर स्त्री रहता एक पुरुष बराबर दो लड़का बराबर तीन स्त्री, तो हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आप स्त्री वाला पे बनाइए। सुनिएगा ध्यान से एकदम कान खोल के, एक पुरुष बराबर दो लड़का बराबर तीन स्त्री रहता तो हम आपको सजेस्ट करते हैं कि स्त्री वाला बने, क्योंकि उसमें सॉल्यूशन आसानी से होगा, क्योंकि हमको पता है कि एक पुरुष जितना करेगा उतना दो लड़का। तो आप या तो पुरुष को, या तो पुरुष पुरुष को ऐड कर दीजिए, ठीक है, या तो आप लड़का को पुरुष में बदल दीजिए या तो पुरुष को लड़का में। तो हम क्या कर दिए कि लड़का पुरुष को लड़का में बदल देंगे, क्योंकि हमको पता है कि एक पुरुष बराबर दो लड़का, तो बारह पुरुष बराबर कितना हो जाएगा, चौबीस लड़का। यस या नो? बारह पुरुष बराबर, क्योंकि एक पुरुष बराबर दो लड़का तो बारह पुरुष बराबर चौबीस लड़का, और अट्ठारह लड़का को जोड़िएगा ना तो चौबीस अठारह, चौबीस आठ बत्तीस, दस बयालीस लड़का पंद्रह दिन में साठ काम को, पंद्रह बटे दो, सॉरी दो नीचे है, एक काम को करते। अब देखिए इक्कीस पुरुष के जगह पर आप क्या कर सकते हैं, बयालीस लड़का, क्योंकि एक पुरुष का काम दो लड़का करता है, तो बयालीस लड़का के साथ और कितना लड़का लगाइएगा, एक्स लड़का। पूछ रहा है कि बयालीस के साथ कितने दिन में लड़के लगाए, कि नौ घंटा प्रतिदिन कार्य करके पचास दिनों में दुगने काम को कर दे। जीरो से जीरो कैंसिल, एकदम बिल्कुल धैर्य और संयम रखिए, आपको एकदम सॉल्व करके देंगे। तीन तिया नौ, तीन पचे पंद्रह, ठीक है, चौबीस तिया बयालीस, यहाँ तक क्लियर है? आ, बिल्कुल सही है, समझ में आ रहा होगा सबको। आप करिए चौबीस पचे एक सौ बीस, चौबीस पचे एक सौ बीस और एक सौ बीस गुने छः, बारह छः बहत्तर, सात सौ बीस, और ये भाग में इधर गुना में सात सौ बीस गुने, अच्छा सॉरी ये दो से दो तो कट ही रहा है, दो से दो काट दीजिए, तो चौबीस पचे एक सौ बीस गुने छः, बारह छः बहत्तर, सात सौ बीस बराबर, ये इधर कर दीजिए चालीस पचे दो सौ और पाँच दूनी दस, दो सौ दस प्लस फाइव एक्स, इसको इधर कर दीजिए। थोड़ा सा बोर्ड का देखो जी, इस इसको करिए फाइव एक्स बराबर जो हो जाएगा, इससे इसमें घटाइएगा तो पाँच दो सात सौ, पाँच सौ दस हो जाएगा हमारे हिसाब से, तो एक्स बराबर पाँच सौ दस बटे पाँच यानी एक सौ दो। थोड़ा सा रुकिएगा, थोड़ा सा टाइम दीजिए हमें, इसमें बोर्ड थोड़ा खाली रहना चाहिए, ठीक है, थोड़ा समय दीजिए, हम इसको सॉल्व करते हैं। थोड़ा छोटा छोटा लिखें क्योंकि इतना बड़ा में हो नहीं पाएगा इस प्रश्न में, हम कर देंगे सॉल्व, परेशान मत होइए, ये कैलकुलेशन कहीं मिस्टेक हुआ होगा। बोर्ड क्योंकि छोटा चाहिए, मतलब इतना बड़ा बोर्ड हो नहीं पा रहा है। अब देखो थोड़ा सा करके देखते हैं हम लोग, परेशान मत होइए, हम कर देंगे एकदम, ठीक है। थोड़ा सा हम, हमें पता है कि एक पुरुष बराबर दो लड़का, चलो हम डायरेक्ट सॉल्व करते हैं, ठीक है। बारह पुरुष और अठारह लड़के साढ़े सात घंटा कार्य करते, तो बारह पुरुष की जगह चौबीस लड़के लिख दें, चौबीस लड़का, क्योंकि एक पुरुष बराबर दो लड़का, प्लस अठारह लड़का पंद्रह बटे दो घंटे कार्य करते हुए, साढ़े सात पूर्णांक, सात पूर्णांक यानी पंद्रह बटे दो कार्य करते, साठ दिन में एक काम करते हैं बराबर। कह रहे हैं तो बताएं कि इक्कीस पुरुषों को नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करते हुए पचास दिनों में दुगना काम को पूरा करने के लिए कितने लड़कों की आवश्यकता होगी। हमको पता है कि इक्कीस पुरुष जो होता है वो बयालीस लड़के के बराबर हो गया। बयालीस के साथ कुछ और लड़के चाहिए जिसको नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करके पचास दिन में दुगना काम कर देना। चलिए दो से दो कैंसिल, नीचे नीचे खत्म, जीरो से जीरो कैंसिल। समय दीजिए सॉल्व करके देंगे। पाँच तिया पंद्रह, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, कुछ नहीं है, एकदम आसानी से हम कर देंगे, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। अब देखिए चौबीस आठ बत्तीस दस बयालीस, बयालीस दूनी चौरासी बराबर, उधर हो गया बयालीस प्लस एक्स, इसको इधर करिए, एक्स बराबर चौरासी माइनस बी। बोले थे ना एकदम आराम से हम कर देंगे। कितने लड़कों की आवश्यकता होगी? बयालीस लड़कों की आवश्यकता। आपके इस प्रश्न के चक्कर में हमने अपनी कॉफ़ी ठंडी कर दी, लेकिन हमें मानना है कि नहीं, जब तक करेंगे नहीं, जब तक तोड़ेंगे नहीं, तब तक इसको छोड़ेंगे नहीं। नोट करिए, बहुत ही बेहतरीन सवाल था। देखिए उस समय उतना लंबा लगे, हो सकता है कहीं कैलकुलेशन इधर उधर हो गया होगा, plus minus. Copy note, copy में नोट करिए। कॉफ़ी ठंडी हो गई लेकिन हमने आपका सॉल्यूशन कर दिया, बिल्कुल सही उत्तर है। I think समझ में आ रहा होगा आप सबों को, ठीक है। यस या नो में जवाब दीजिए, आ रहा है समझ में, हाँ या ना, ठीक है। तो ये पैंतीस क्वेश्चन तक यहाँ तक रखते हैं, उसके बाद अगले प्रश्न में।